हेलो प्यारे बच्चों, मैं हूं आपका भैया ऋषभ सिंह और आप सभी देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Rishi S Classes। और आज के इस वीडियो में हम लेकर आ चुके हैं जो सभी यूनिवर्सिटियों के द्वारा 2023 में एग्जामिनेशन कराए जा रहे हैं, उसमें ही एक और यूनिवर्सिटी द्वारा Bsc 1st semester के फिजिक्स के एग्जामिनेशन को करा लिया गया है। और इस वीडियो में हम जिस यूनिवर्सिटी के question paper को डिस्कस करने वाले हैं उसका नाम है VBSPU university. ठीक है, तो इसके बारे में हम पूरा डिटेल से समझेंगे कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कैसे क्वेश्चंस बनते हैं और आपको किन किन क्वेश्चंस को जरूर पढ़कर जाना चाहिए, इन सभी चीज़ों पर हम बात करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, हमारे जो Bsc 1st semester physics का जो हमारा पेपर है, ठीक है, उसका नाम mathematical physics and Newtonian mechanics है। ठीक है, इस पर भी हम ऑलरेडी कुछ लेक्चर्स को अपलोड किए हैं और मैंने हर एक यूनिट के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी प्रोवाइड किया है। तो अगर आपके एग्जाम अभी तक नहीं हुए हैं तो आप लोग उन लेक्चर्स को ज़रूर अटेंड करिए। सिंपली सर्च मारिए यूट्यूब पर Bsc 1st semester physics important questions, आपको हमारे प्लेलिस्ट मिल जाएंगे। उनमें टॉपिक वाइज, चैप्टर वाइज सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को प्रोवाइड किया है, उन्हें पढ़िए, आपके एग्जाम 100% गारंटी के साथ तैयारी हो जाएगी वहाँ से। ठीक है, और जितने भी यूनिवर्सिटी के question paper को मैं प्रोवाइड करूंगा उन्हें ज्वाइन करिए, उनसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सेलेक्ट करिए, उन चीज़ों को पढ़िए। ऐसे ही क्वेश्चंस आपके एग्जाम में भी पूछे जाएंगे क्योंकि सिलेबस सेम है। ठीक है, तो चलिए एक एक करके आप सभी टॉपिक्स पर बात करते हैं। लेकिन अगर आप सब इस चैनल पर पहली बार आए होंगे तो जरूर नीचे दिए हुए रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले पॉइंट तो ये कि इस पेपर में हमें टोटल 2 घंटे में मैक्सिमम 75 नंबर के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना था। ठीक है, एंड इसमें नोट के रूप में बोला जा रहा है कि हमें हर सेक्शन में जिस प्रकार से इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं उसी के अकॉर्डिंग सभी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। तो शुरुआत होती है सेक्शन ए से। एज यू ऑलरेडी नो कि हमारे पास हर पेपर में 3 सेक्शन होंगे, एक सेक्शन ए, दूसरा सेक्शन बी, तीसरा सेक्शन सी। तो सेक्शन ए में हमसे बोला जाता है कि इस यूनिवर्सिटी द्वारा बोला जा रहा है कि जितने भी क्वेश्चंस दिए जा रहे हैं उन सभी क्वेश्चंस के आंसर करिए। टोटल 10 क्वेश्चन दिए जाएंगे और हर क्वेश्चन पर 3 नंबर दिया जाएगा। इस प्रकार 30 नंबर के क्वेश्चंस को आपको यहाँ से अटेंड करना है या फिर मैं कहूँ अटेम्प्ट करना है। ठीक है, सबसे पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 का ए, यहां पर बोला जा रहा है कि डिफाइन अ यूनिट वेक्टर। ठीक है, हमें एक यूनिट वेक्टर का डिफिनीशन देना है और यूनिट वेक्टर यूनिट फर्स्ट का सबसे बेसिक क्वेश्चन है जो कि मैं ऑलरेडी पढ़ाया भी था और मैंने उस टाइम भी कहा था कि यूनिट वेक्टर आप सभी के एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, अगर उस लेक्चर को अटेंड किए होंगे जाके, जो कि मैंने काफ़ी बच्चों के कमेंट्स देखे थे, वो लोग कह रहे थे कि ये वाला टॉपिक आया था, तो हाँ आप लोग अटेंड जरूर किए थे। ठीक है, ऐसा ही बात कर लिया जाए तो हमारे पास जो दूसरा क्वेश्चन है उसमें बोला जा रहा है कि स्टेट द हुक्स लॉ।
ठीक है, हुक्स लॉ के बारे में यहाँ पर पूछा जा रहा है और हुक्स लॉ इलास्टिसिटी से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हों, आपके एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा। ठीक है, तो इसे आप बिल्कुल भी स्किप मत करिए। और यहाँ पर हम question paper का केवल ओवरव्यू पर ही बात करेंगे, तो हम इनके आंसर नहीं प्रोवाइड कर रहे हैं इस वीडियो में। ठीक है, लेकिन अगर आप लोगों को इनके आंसर के बारे में सब कुछ समझना है, सब कुछ जानना है, तो हम आप सभी के लिए पेड पीडीएफ नोट्स लॉन्च किए थे, किए हैं। ठीक है, अगर उन्हें आप परचेस करना चाहते हैं तो आपके स्क्रीन पर एक मोबाइल नंबर दिखाई दे रहा होगा, उस पर आप मैसेज करिएगा, वहां पर आपको हमारी टीम कांटेक्ट करेगी WhatsApp number पर, और वहां पर आपको सारी चीज़ों का इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दिया जाएगा कि आप उन पेड नोट्स को कैसे परचेज कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सी पर। ठीक है, यहाँ पर बोला जा रहा है डिफाइन द ऑपरेटर। ठीक है, यहाँ पर हमारे पास ऑपरेटर दिया गया है, इसको हमें डिफाइन करना है। वैसे यहाँ पर आ, नेवला ऑपरेटर दिया गया है। ठीक है, तो आप लोग सारी चीज़ें जानते हैं। हम लोग आ, यूनिट टू में फिजिक्स के अकॉर्डिंग अगर बात किया जाए तो यूनिट टू में, और मैथमेटिक्स के अकॉर्डिंग बात किया जाए तो यूनिट एट में हमें इस टॉपिक के बारे में पढ़ना रहता है। आइए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर डी पर। यहाँ पर बोला जा रहा है कि what do you mean by neutral surface. ठीक है, हाँ, न्यूट्रल सरफेस। न्यूट्रल सरफेस से आप क्या समझते हैं इसके बारे में यहाँ पर पूछा जा रहा है। एंड इसके बाद एक अच्छा और सबसे अच्छा क्वेश्चन मैं कह सकता हूँ, डिराक डेल्टा। ठीक है, what is Dirac delta function. Okay, ये क्वेश्चन लास्ट ईयर भी कई यूनिवर्सिटी में पूछा गया था और इस ईयर भी पूछा जा रहा है, तो इसे आप स्किप मत करिएगा। डिराक डेल्टा फंक्शन क्या होता है इसको हमें डिफाइन करना है। एंड then last question यहाँ पर बोला जा रहा है कि व्हाट इज पॉइजन रेशियो. ठीक है, इस पेज का लास्ट क्वेश्चन, मतलब इस सेक्शन का लास्ट क्वेश्चन नहीं, इस पेज का लास्ट क्वेश्चन है कि पॉइजन रेशियो क्या होता है। ठीक है, and Poisson ratio most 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 important है। ठीक है, वैसे एक चीज़ मैं बता देता हूँ, question paper कोई भी अगर आप पढ़ते हैं, काफ़ी बच्चों के इस चीज़ से रिलेटेड कमेंट्स आते हैं, इसलिए मैं इस वीडियो में क्लियर भी कर दे रहा हूँ कि जितने भी question paper मैं लेक्चर्स के फॉर्मेट में प्रोवाइड करूंगा, इन सभी पीडीएफ को टेलीग्राम चैनल पर भी प्रोवाइड कर दूंगा। आप हमारे टेलीग्राम चैनल और WhatsApp चैनल से ज्वाइन कर सकते हैं। इनमें जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सभी क्वेश्चंस को अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि इनमें से मानकर चलिए 80% या 90% हो सकता है 100% क्वेश्चंस भी मैच कर जाएं, क्योंकि पिछले सेमेस्टर में काफ़ी बच्चों ने बताया था कि सर दो यूनिवर्सिटी के सेम question paper आए थे, सेम आ, मतलब उनके क्वेश्चंस के जो अनुक्रमांक होते हैं ना कि ये पहला क्वेश्चन है ये दूसरा क्वेश्चन है, वो भी एकदम एग्जैक्ट मैच कर रहा था। तो इसलिए आप कह सकते हैं कि इन question paper को पढ़कर जाइए, हो सकता है यही question paper आपके एग्जाम में भी आ जाए। ठीक है, तो प्लीज़ स्किप मत करिएगा।
इसको हम टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर देंगे। टेलीग्राम चैनल और WhatsApp चैनल का लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा, कुछ भी स्किप मत करिएगा, ठीक है। एंड ऑलरेडी आप सभी को मैंने बता ही दिया कि पेड नोट्स को कैसे परचेज कर सकते हैं, तो वहां पर आप लोग हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारी टीम आपको सारी चीज़ों का इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर देगी। अब बात करते हैं जी नंबर के क्वेश्चन पर। I know थोड़ी बहुत चीज़ें मैं एक्स्ट्रा बताता हूँ, लेकिन उन चीज़ों से ही आपका मतलब सारी चीज़ें तैयार होती चलेंगी, ठीक है। तो हम बेहतर से बेहतर बनाने के लिए, आपकी तैयारी को अच्छे से अच्छे लेवल पर ले जाने के लिए उतनी चीज़ें तो हमें बतानी ही पड़ेंगी, ठीक है। बात करते हैं जी नंबर के पॉइंट पर। What do you mean by simple harmonic motion, S H M, ठीक है। एस एच एम यानी कि सिंपल हार्मोनिक मोशन, यूनिट 8 का क्वेश्चन, वेव मोशन से रिलेटेड एक क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और सिंपल हार्मोनिक मोशन में तो बहुत सारी चीज़ें पूछे जाते हैं कि सिंपल हार्मोनिक मोशन क्या है, इसका हम इक्वेशन कैसे ड्राइव करते हैं, डिफरेंशियल इक्वेशन क्या है, इनका हम सोल्यूशन कैसे निकालते हैं, वगैरह वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो अच्छे से पढ़िए। बात करते हैं इनवेरिएंट टेंसर के बारे में। What is invariant tensor? Invariant tensor से आप क्या समझते हैं? स्टोक्स थ्योरम, बहुत ही important. What is Stokes theorem, ठीक है। स्टोक्स थ्योरम हो गया हमारे पास, गॉस थ्योरम हो गया, ऐसे बहुत सारे थ्योरम है, ग्रीन्स थ्योरम है। इन सभी थ्योरम्स को अच्छे से पढ़ लीजिएगा, जरूर पूछे जाते हैं क्वेश्चन। और वाओ, ये तो ऐसा क्वेश्चन है जो मतलब अगर आप छोड़ कर जाते हैं तो समझ लीजिए आप अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार दिए। ये एक इकलौता ऐसा क्वेश्चन है जो हर एक यूनिवर्सिटी में गारंटी के साथ, 100% गारंटी के साथ क्वेश्चन मेंशन रहेगा, वो है केपलर्स लॉ, ठीक है। यहाँ पर तो थर्ड लॉ पूछा गया है कि write Kepler's third law of planetary motion, ठीक है। तो केपलर्स लॉ में सारा अच्छे से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि केपलर्स लॉ लॉन्ग आंसर में भी आ सकता है, शॉर्ट आंसर में भी आ सकता है, वेरी शॉर्ट आंसर में भी आ सकता है, तो प्लीज़ अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। बात करते हैं सेक्शन बी पर। सेक्शन बी में हमारे पास आते हैं शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चंस। इसमें हमें क्या करना है, हमारे पास टोटल 3 क्वेश्चंस दिए जाएंगे और हर क्वेश्चन पर हमें 10 नंबर मिलता है। आई मीन हमारे पास सबसे पहले पॉइंट समझो, हर मतलब हमें इस सेक्शन से 3 क्वेश्चंस ही अटेम्प्ट करने हैं। दिए तो कई सारे क्वेश्चन जाएंगे, लेकिन अटेम्प्ट हमें 3 ही क्वेश्चन करना है और हर क्वेश्चन पर 10 नंबर दिया जाएगा। इस प्रकार 30 नंबर के क्वेश्चंस को यहाँ पर अटेम्प्ट करना है, ठीक है। शुरुआत करने से पहले मैं आप सभी से बता देता हूँ, अगर आपके एग्जाम्स नहीं हुए हैं और अगर आपके एग्जाम्स हो जाते हैं तो आप हमें अपने question paper को टेलीग्राम चैनल या फिर WhatsApp पर मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। और आपके भी question paper का पीडीएफ।
के फॉर्मेट में वीडियोस प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अगर आपके एग्जाम ऑब्जेक्टिव हैं तो उनके आंसर की भी प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है। ये सभी question paper बच्चों के द्वारा ही प्रोवाइड किया जाता है, मैं कोई यूनिवर्सिटी जाकर नहीं लाता हूँ, ठीक है। तो आप भी हमें प्रोवाइड कर सकते हैं। Derive the expression for acceleration of a body rolling down an inclined plane, ठीक है, इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट। हमारे पास दूसरे नंबर का क्वेश्चन बन रहा है कि अगर कोई भी एक बॉडी है और वह रोल करते हुए नीचे की तरफ आ रही है तो उसका एक्सेलरेशन का एक्सप्रेशन क्या होगा, इसके बारे में हमें से यहाँ पर पूछा जा रहा है, ठीक है। बात करते हैं तीसरे नंबर के क्वेश्चन पर और most important, find the expression for theorem of parallel axis, perpendicular axis, parallel axis theorem, most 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 important, ठीक है। स्टेटमेंट ही पूछ लिया जाएगा, लेकिन पूछा जाएगा कि हमारे पास पैरेलल एक्सिस थ्योरम क्या है, परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम क्या है। तो इसे अगर आप मिस करके जाते हैं तो मतलब एक तरीके से समझ लीजिए कि आपसे क्वेश्चन छूट कर ही आएगा, ठीक है। तो प्लीज़ स्किप नहीं करना है, अच्छे से पढ़िए। आइए बात करते हैं, एक क्वेश्चन और हमारे पास आता है फोर्थ नंबर के क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि find the relation between escape velocity and orbital velocity, ठीक है। Escape velocity and orbital velocity के बीच का क्या रिलेशन है, इसके बारे में यहाँ पर हमें बात करना है। क्वेश्चन नंबर फाइव में बोला जा रहा है कि what, sorry, write the concept and expression for four vectors, ठीक है। फोर वेक्टर हमारे पास एक टॉपिक है, वैसे ये मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं नहीं कहता, लेकिन सॉरी, लेकिन इस चीज़ को पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अब क्वेश्चन पूछा गया है तो पढ़ना भी जरूरी है। फोर वेक्टर्स का कॉन्सेप्ट और एक्सप्रेशन क्या होता है, इसके बारे में यहाँ पर हमें बताना है। उसके बाद हमारे पास एक जो कि मतलब मैंने बताया भी था कि ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, क्योंकि मतलब ये यूनिट टू से बनता है क्वेश्चन कि हमारे पास ये अगर हम आ, क्रॉस प्रोडक्ट लेते हैं और डॉट प्रोडक्ट लेते हैं तो वह हमारे पास जीरो के रूप में मिलता है किसी भी वेक्टर पर, तो इस चीज़ को हमें प्रूव करना रहता है, ठीक है। आइए बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सेवन पर। यहाँ पर बोला जा रहा है कि व्हाट इज रेसिप्रोकल वेक्टर, ठीक है, रेसिप्रोकल वेक्टर से आप क्या समझते हैं, एंड सो दैट हमें दिखाना है कि I J K are self reciprocal vectors, ठीक है, जो हमारे पास एक्स एक्सिस के अलॉन्ग, वाई एक्सिस के अलॉन्ग और जेड एक्सिस के अलॉन्ग यूनिट वेक्टर्स होते हैं जिन्हें आई जे के कहते हैं, वो सेल्फ रेसिप्रोकल वेक्टर्स होते हैं। ये बात यहाँ पर हमें प्रूव करनी है, ठीक है। आइए बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर एट में find the expression for the depression, ठीक है, एक मिनट, हाँ ठीक है, डिप्रेशन ऑफ ए कैंटिलीवर, ठीक है, कैंटिलीवर के झुकाव के लिए, ठीक है, डिप्रेशन, ठीक है, डिस्प्रेशन होना चाहिए था, ओके, कोई बात नहीं, सही है, ठीक है, हाँ हाँ एकदम परफेक्ट है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि find the expression for the depression of a cantilever. Cantilever के लिए झुकाव अगर है तो उसके लिए एक हमें इक्वेशन के कैलकुलेट करना होता है, ठीक है। तो कैंटिलीवर का यह इक्वेशन इंपॉर्टेंट है, लास्ट ईयर भी पूछा गया था, तो स्किप नहीं करना आप लोग बच्चों। यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर नाइन में कि what is relation between Cartesian and spherical polar coordinates, explain it, ठीक है। यहाँ पर क्या बात बोली जा रही है कि Cartesian and spherical polar coordinates के बीच क्या रिलेशन है, इसके बारे में यहाँ पर बात करनी है, ठीक है। तो सिंपली हमें उसका पूरा इक्वेशन ड्राइव करना है और सारी चीज़ें आसान ही हैं, ठीक है। अगर कोई भी बच्चा अच्छे से चीज़ों को पढ़ कर गया होगा तो ऐसा कोई बहुत डिफ़िकल्ट क्वेश्चन नहीं पूछा गया है जो आप कर नहीं सकते, ठीक है। ये तो मुझे लगता है इस question paper को बहुत इजी मतलब मैं कह सकता हूँ, यहाँ पर बहुत हार्ड क्वेश्चंस नहीं पूछे गए अभी तक तो, ठीक है। उसके बाद चलिए हम बात करते हैं अपने question number I mean section C पर, ठीक है। तो सेक्शन सी में अगर बात किया जाए तो यहाँ पर लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं और यहाँ पर हम अगर बात करते हैं तो एक ही क्वेश्चन हमें करना रहता है, इस, इस यूनिवर्सिटी ने बोला है अपने question paper में, और उस क्वेश्चन पर हमें पंद्रह नंबर मिलते हैं, इसलिए पंद्रह, पंद्रह नंबर का क्वेश्चन हमें सेक्शन सी से अटेम्प्ट करना है, ठीक है। और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस यहीं पर ही बनते हैं क्योंकि लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे जाते हैं। यहाँ पर बात किया जाए तो derive expression for torsional rigidity of a wire और ए सिलेंडर, ठीक है। हमें एक वायर यानी कि तार या और या फिर हम कह सकते हैं सिलेंडर के लिए, ठीक है, सिलेंडर के टॉर्सनल रिजिडिटी का हमें यहाँ पर क्या करना है, इक्वेशन या एक्सप्रेशन ड्राइव करना है, ठीक है। तो ये हो सकता है काफ़ी बच्चों ने इस क्वेश्चन को स्किप किया होगा। अगले क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं तो यहाँ पर बात कर लेते हैं। अगले क्वेश्चन में हमसे बोला जा रहा है कि फॉलोइंग टर्म्स को हमें एक्सप्लेन करना है, जैसे सिमेट्रिक टेंसर क्या है एंड गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम क्या है, ठीक है। तो मान लेते हैं अगर आप पहले आ, मतलब अगर हम ऐसा सपोज करते चलते हैं कि दसवां क्वेश्चन आप स्किप कर रहे हैं, ठीक है, और ग्यारहवें क्वेश्चन को करते हैं तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि हो सकता है ये वाला पॉइंट तो बहुत ही छोटा बनेगा, ठीक है, लेकिन अगर हम बी पॉइंट पर बात करते हैं तो इसमें हमारे पास इसका स्टेटमेंट भी लिखना चाहिए, इसका प्रूफ भी करना चाहिए, और अगर आपको एग्जाम्पल पहले से तैयार है, ठीक है, तो आप एक छोटा सा न्यूमेरिकल भी यहाँ पर सॉल्व कर दीजिए तो अच्छा रहेगा। लेकिन अगर नहीं करते हैं तो यहाँ पर न्यूमेरिकल नहीं पूछा गया है, ठीक है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप स्टेटमेंट एंड थ्योरम को प्रूव करिए, बस आपका काम हो जाएगा, पूरे नंबर वहाँ पर भी मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि नंबर काट लिया जाएगा, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में उतना ज़्यादा समय भी तो नहीं रहता कि आप खुद से एग्जाम्पल बनाएं, खुद से सॉल्व करें, ये तो ज़रूरी भी नहीं है, ठीक है। तो इसलिए मैंने ऐसा बताया कि अगर ऐसा कर सकते हैं तो करिएगा, ठीक है, क्योंकि लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन में आपके पास कितना समय है ये तो आप एग्जाम में देखते ही हैं, ठीक है। वैसे भी दो घंटे में इतने सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं इस यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग, तो ये थोड़ा मतलब इतना ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं बनाया जाएगा question paper को कि आप कर ना सकें, ठीक है, क्योंकि टाइम को हमारे पास लिमिटेड यहाँ पर रखा गया है। उसके बाद एक क्वेश्चन जो कि मतलब simple harmonic motion, damped harmonic motion, ये ना पूछा जाए तो भला क्या ही क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर बोला गया है कि derive the expression for damped harmonic motion. <coughs> Sorry, देखिए यहाँ पर क्या है, डैम्प्ड हार्मोनिक मोशन के लिए हमें एक्सप्रेशन कैलकुलेट करना है, ठीक है। ये दो घंटे का question paper है, इसलिए केवल और केवल यहाँ पर एक्सप्रेशन कैलकुलेट करने के लिए बोला गया है। अगर तीन घंटे का question paper होता तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि यहाँ पर इसका सोल्यूशन भी कैलकुलेट करने के लिए बोल देता। और लिसाजुस फिगर तो मतलब इस question paper में लगता है मेंशन ही नहीं किया गया है। वाह, ये तो मतलब सरप्राइजिंग फैक्टर है, लिसाजुस फिगर नहीं पूछा गया है, ठीक है। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है लिसाजुस फिगर, ठीक है, तो पढ़ लीजिएगा। बात करते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन पर इस question paper के इलास्टिक कांस्टेंट के बीच हमारे पास रिलेशन पूछा जा रहा है, ठीक है। तो मैं तो सजेस्ट करूंगा कि आप इलास्टिक कांस्टेंट के रिलेशन के बीच ना जाइए, ठीक है। अगर आपके एग्जाम केवल दो घंटे के हैं तो मैं इस इस लास्ट वाले क्वेश्चंस को तो बिल्कुल भी नहीं अटेम्प्ट करता, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, क्योंकि हमारे पास जो इलास्टिक कांस्टेंट के बीच रिलेशन है वो एक नहीं दो तीन है, ठीक है, आई मीन दो तो हैं, ठीक है। तो अगर यहाँ पर कोई भी मेंशन नहीं है कि हमें कौन-कौन से इलास्टिक कांस्टेंट के बीच रिलेशन करना है, तो ऐसे सिचुएशन में हमें शायद दोनों ही करने पड़ेंगे तभी पूरे नंबर मिलेंगे। तो मैं तो इसके पीछे बिल्कुल भी नहीं जाता, अगर आपकी जगह पर मैं होता तो तब तो मैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ ही बढ़ता, ठीक है, क्योंकि डैम्ड हार्मोनिक मोशन फटाफट से चीज़, चीज़ें हो जाएंगी, ठीक है। तो ये हमने question paper को डिस्कस कर लिया, उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आपको पता चल चुकी हैं। और इसमें हमने केवल question paper के ओवरव्यू पर ही बात किया है, सारी चीज़ों का हमने डिस्कशन किया है। इन question paper में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं इन सभी क्वेश्चंस का आंसर आपको हमारे पेड नोट्स में मिल जाएगा। अगर आप हमारे पेड नोट्स को परचेज करना चाहते हैं तो आपके स्क्रीन पर हमारा WhatsApp number शो हो रहा होगा, आप लोग वहाँ पर कॉन्टैक्ट करेंगे तो हमारी टीम आपसे कॉन्टैक्ट करेगी और आपको वहाँ पर पेड नोट्स के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर हम समाप्त करते हैं। अगर आपके एग्जाम्स हो जाते हैं तो आप अपने question paper को हमें टेलीग्राम या WhatsApp पर सेंड कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, साथ ही साथ कमेंट करके बताएगा कि अगर आपके एग्जाम हो चुके हैं, अगर यही question paper है तो आपने सभी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाए किया है या नहीं, और अगर आपके एग्जाम्स नहीं हुए हैं तो क्या आपके इतने सभी क्वेश्चंस तैयार हैं ऑलरेडी या नहीं, ये भी कमेंट करके बताइएगा। और अगले लेक्चर्स का नोटिफिकेशन पाने होंगे तो ज़रूर सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो हम सब मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक पढ़ते रहिए, संघर्ष करते रहिए और सफल होते रहिए।